Next question. Question says find the acceleration of the block of mass m uh, in the situation shown in the figure. All the surfaces are friction and the pulleys and strings are light. ठीक है, सो अपने सिनेरियो कुछ इस प्रकार है कि ये आपका एक इंक्लाइन प्लेन बना हुआ है ऐसे, यहाँ पे एक आपका ब्लॉक रखा है और यहाँ पे आपकी एक पुली है। इस पुली से एक और यहाँ पे आपका मास ऐसे पुली लगा के एक और मास हमने यहाँ पे ऐसे लटकाया हुआ है। ये मास आपका टू एम है, ये मास आपका एम है, राइट। और एंगल अपने को थर्टी डिग्री दिया हुआ है, राइट, थर्टी डिग्री है ना। नाउ यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो हमारे तीन वेरिएबल आएंगे। ए वन हमने इसको माना है कि ए वन इसका इधर एक्सेलेरेशन है, ए टू आपका इधर एक्सेलेरेशन है, और तीसरा वेरिएबल आपका यहाँ पे टेंशन आएगा जो आपकी स्ट्रिंग में टेंशन है, राइट। सो अब इसको अगर हम इसके तो तीन इक्वेशन हमारी बननी चाहिए। आपका एफ बी डी बना के दो इक्वेशन बनेगी, थर्ड इक्वेशन आपकी कंस्ट्रेंट मोशन से आएगी। सो कंस्ट्रेंट की इक्वेशन पहले लिख लेते हैं। सो इमेजिन करें जैसे फॉर एग्जांपल ये एक सेंटीमीटर अगर आगे बढ़ा है, आगे कंस्ट्रेंट है उसको हम डिटेल में थ्योरी में कवर कर चुके हैं, बट यहाँ पे क्विकली मैं आपको उसकी फील दिलाना चाह रहा हूँ, ठीक है। सो एक सेंटीमीटर अगर ये आगे बढ़ा है तो ये वाली रस्सी एक सेंटीमीटर आगे सरकी है, ये रस्सी आपकी एक सेंटीमीटर आगे सरकेगी और ये ब्लॉक जो है वो हाफ सेंटीमीटर नीचे जाएगा बिकॉज वो एक सेंटीमीटर इन दोनों में डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब ये जो हमारी पहली इक्वेशन हो गई, हम कहेंगे A one will be equal to twice A two, ये आपकी पहली इक्वेशन हो गई। तो अगर ये एक्सेलेरेशन आपका एक है तो ये उसका दो होएगा एक्सेलेरेशन, ये अगर चार है तो ये आठ होएगा, ठीक है। सो ये आपकी पहली इक्वेशन आ गई। सेकेंड इक्वेशन अगर हम लिखेंगे एफ बी डी बना के, so second equation let's say हम ब्लॉक एम की इक्वेशन यहाँ पे लिखें तो ब्लॉक एम के लिए हम इसका एफ बी डी बना सकते हैं कि ये ऊपर ए एक्सेलेरेशन से जा रहा है। चलो पहले एक काम करते हैं, एफ बी डी बना लेते हैं। इधर आपका टी फोर्स लगा है, इधर आपका force M G sine theta लगेगा। अगेन फ्रिक्शन है नहीं, और आपका नॉर्मल और M G cos theta they will cancel each other out, और ना तो मोशन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ना वो उसको रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, तो उनको लिखने का एफ बी डी में इस इक्वेशन में कोई पॉइंट है नहीं। सो, और ये आपका ब्लॉक इधर ए वन एक्सेलेरेशन से जा रहा है, तो इसकी इक्वेशन जो हो जाएगी वो होएगी T minus M G sine theta will be equal to M A one, ये आपकी इक्वेशन बना गई। टू एम ब्लॉक के लिए जब हम इक्वेशन लिखेंगे सो एफ बी डी इसका बनेगा, ये आपका टू एम ब्लॉक, नीचे आपका फोर्स लग रहा है टू एम जी और ऊपर आपकी रस्सी में दो रस्सियाँ हैं तो ये आपकी टेंशन हो गई टू टी, और ये आपका ब्लॉक ए टू एक्सेलेरेशन से नीचे जा रहा है। सो अगेन जो आपकी इक्वेशन होगी F net is equal to M A, so that will be equal to two M G minus two T will be equal to two M A two, ये आपकी सेकेंड इक्वेशन हो गई, ठीक है। Two M G two T, ये आपका net force is equal to two M A two.
ऑलराइट, बाकी इसकी कंडीशन रख देते हैं। तो ए वन, अच्छा यहाँ पे एक काम करते हैं, तो एक तो टू कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद ऐड करके टी की पहले सुपारी दे देते हैं, ए उससे ए वन ए टू की वैल्यू आ जाएगी। हमसे क्या पूछा है, एक्सेलेरेशन ही पूछा है, but just for the fun tension भी हम साथ ही साथ कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। सो ये इक्वेशन बनेगी आपकी टू से डिवाइड करके M G minus T is equal to M A two, और ए टू की वैल्यू अगर हम यहाँ पे ऑलराइट, तो ये आपकी ये वाली सेकेंड इक्वेशन आ गई, ठीक है। इन दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो टी की आपका उड़ जाएगा। सो ये बना आपका M G minus M G sine thirty will be equal to, ये आया एम, आपने कॉमन ले लिया इसमें से, इसमें से ये बचा आपका A one plus A two, right. ये आपका बचा M G, M G sine thirty जो है, ये बन जाएगा आपका हाफ, तो ये आपका लेफ्ट हैंड साइड बन गया M G by two will be equal to M multiplied by A one जो है, ये अब इक्वेशन यूज कर सकते हैं, A one will be equal to two A two, so this will be equal to three A two, which implies आपका ए टू जो है, uh, उसकी वैल्यू हो गई, एम कैंसिल हो जाएगा, that will be equal to G by six. तो ए टू आपका जी बाई सिक्स आ गया और ए वन जो है, कंस्ट्रेंट वाली इस इक्वेशन से, uh, ये अपना आंसर आ जाएगा, टेंशन उधर निकाल लेंगे। So A one will be equal to twice of this, यानी कि G by three. So this is the desired answer जो हम यहाँ पे देख रहे हैं, G by three would be the right answer. अब लगे हाथ इसकी टेंशन और कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। सो लेट्स यूज, कोई भी एक इक्वेशन यूज कर सकते हैं, so let's use this one, ठीक है। सेकंड में ए टू की वैल्यू डाल के टेंशन आ जाएगी। सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं टेंशन उसको उधर ले गए, will be equal to M G minus M A two, so tension will be equal to M G minus M A two, A two की वैल्यू है G by six minus M G by six, इसका मतलब हो गया tension will be equal to five by six M G, ये आपकी टेंशन हो जाएगी इस पर्टिकुलर सिचुएशन में। ऑलराइट, चलो सो।